हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
जय माँ indrakshi. indrakshi dham में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज का पंचांग 17 दिसंबर दिन गुरुवार सन 2020 मार्गशीर्ष शुक्ल पक्ष संवत 2077, तिथि आज तृतीया है, नक्षत्र उत्तराषाढ़ा, दिशाशूल दक्षिण दिशा, राहु काल डेढ़ से तीन। अब देखिएगा आज हम जो आपको बताने वाले हैं कुछ रुद्राक्ष के और लाभ बताने वाले हैं। रुद्राक्ष जो भी साधक धारण करता है, नाना भांति की आध्यात्मिक प्रगति के साथ साथ उस व्यक्ति की भौतिक प्रगति भी होती है। रोगों को, भय को, अनिद्रा को, हाइपरटेंशन को, बहुत सारी चीज़ों को, टेम्पटेशन को, बहुत लोगों के दिल की धड़कन बढ़ी, बहुत सारी चीज़ों को रुद्राक्ष कंट्रोल करता है। रुद्राक्ष नहीं पहनना चाहिए या पहनना चाहिए, ये तो क्वेश्चन ही नहीं बनता है, ये क्वेश्चन ही गलत है। रुद्राक्ष हिंदू शास्त्र के हिसाब से बड़ा ही परम पवित्र भगवान शिव का एक शुभ आशीष है, शुभ फल है। भगवान रुद्र की आंसुओं से हुई उत्पत्ति एक बहुत ही शानदार तरीके से हमारे जीवन की विपत्तियों को दूर करती है। रुद्राक्ष अनेकों रोगों में कार्य आता है। हमारे ऋषि मुनि रुद्राक्ष सदैव पहनते आए हैं, पहनाते आए हैं। रुद्राक्ष की माला जप में सर्वश्रेष्ठ माला कही जाती है। तो कोई तो बात है, जिस रुद्राक्ष को हमारे ईश्वर धारण करते हों, भगवान धारण करते हों, हमारे ऋषि धारण करते हों, हमारे गुरु धारण करते हों, तो क्या हमारे गुरु किसी गलत चीज़ को धारण करते हैं? क्योंकि कई बार आप हमसे क्वेश्चन करते हैं, शर्मा जी किसी ने हमसे कहा रुद्राक्ष नहीं पहनना चाहिए, रुद्राक्ष से ही, अरे भाई आप सबकी बात सुन लीजिए, कम से कम ये तो सोचिए अपना दिमाग लगा करके कि जिस रुद्राक्ष को हमारे देश के ऋषि मुनि पहनते आए हों, जिस रुद्राक्ष की इतनी महत्ता हमारे शास्त्रों में हो, जिस रुद्राक्ष की औषधियाँ बनाई जाती हों, जिस रुद्राक्ष की भस्म काम आती हो, जिस रुद्राक्ष को भगवान शिव ने अंगीकार किया हो, जिस रुद्राक्ष को भगवान शिव ने उत्पन्न किया हो, तो क्या ऐसा रुद्राक्ष नुकसान करेगा?
थोड़ा बहुत सुनिए सबकी, लेकिन मेरे साधकों, थोड़ा बहुत भगवान ने दिमाग तो हमें भी दिया है ना, तो कम से कम हम किसी भी चीज़ को करने से पहले या सुनने या जांचने से पहले अपने दिमाग से भी सोच लिया करें। कल को मैं भी आपको कोई गलत गाइड करूं, गलत बात बताऊं, तो आप कम से कम अपना दिमाग तो रखते हैं ना। एक छोटे से बच्चे को भी आज के समय में हमें मन होता है कि इसको हम चॉकलेट नहीं दिलाएंगे, है ना। हम लाख बहाने भरते हैं कि बेटा ऐसा नहीं है, दांत खराब हो जाएंगे, ये है वो है, कितनी बातें बताते हैं ना बच्चे को ना दिलाने के लिए। लेकिन बच्चा अपना दिमाग लड़ाता रहता है, नहीं बस पापा बस आज दिला दो, फिर मत दिलाना, वो फिर मांग लेता है बच्चा। तो इसी तरह से कोई हमें कितना भी बरगलाने की कोशिश करे, हमें अपना दिमाग रखना चाहिए, है ना। जब एक बच्चा मात्र एक चॉकलेट के लिए इतना दिमाग रख लेता है और मम्मी पापा को बहला फुसला करके खा ही लेता है, है ना, तो कम से कम भाई अपना दिमाग यूज़ किया करें। शास्त्रों की अवहेलना कदापि नहीं करनी चाहिए। और जो शास्त्रों में हमारे ऋषि मुनि लिख गए, जो शास्त्रों में ऋषि मुनि बता गए, इतना ज्ञान, इतना ज्ञान तो हम एक लाख बार मर कर के जन्म ले लेना तो भी नहीं हो सकता। बड़ा मन में टीस पहुंचती है, बड़ा मन में दुख पहुंचता है कि कोई भी आकर के ये कह देता है कि हनुमान चालीसा में तुलसीदास जी का नाम मत लगाओ, तुम्हें फल नहीं मिलता, तुम अपना नाम लगाओ। बनाई थी ना मैंने एक वीडियो। अरे तुलसीदास जी से आप अपना मुकाबला कर रहे हैं, हैं? हम लोग तुलसीदास जी से अपना मुकाबला कर रहे हैं भाई, कर ही नहीं सकते, मुकाबला हो ही नहीं सकता। जिन्होंने रामायण की रचना करी हो, जिन्होंने न जाने कितने छंद लिखे हों, न जाने कितने लोगों को भक्ति के सागर में डुबाया हो, राम जी के अनन्य भक्त, हनुमान जी के न जाने कितनी बार उन्होंने दर्शन किए हों, उन तुलसीदास जी से हम अपनी अपनी तुलना कर रहे हैं, उनका नाम हटाने की हम बात कर रहे हैं। लिखी क्या, किसने लिखी है तुलसीदास जी ने ये हनुमान चालीसा? लिखी किसने है? जिसने लिखी हम उसी लिखावट को मिटाने का प्रयास कर रहे हैं। कैसे कैसे लोग इकट्ठे हो गए धर्म का विनाश करने के लिए, और हम लोग धर्म की लोलुपता में आकर के अपने फ़ायदे के लिए हम उनका तुलसीदास जी का नाम हटा करके महेश कुमार, सुरेश कुमार, सुमेश कुमार, कामनी देवी, सामनी देवी, क्या मतलब है? आप लोग रोटी खाते हैं, अन्न खाते हैं, थोड़ा बहुत दिमाग रखिएगा कि ये व्यक्ति गलत गाइड कर रहा है। इसलिए मेरे साधकों, बहुत ही आवश्यकता है समय में हमें बहुत कुछ सीखना है और बहुत कुछ अपने बच्चों को सिखाना है।
वेद व्यास जी ने वेदों का रचना की, लिखे ना वेद व्यास जी ने वेद, तो हम वेद व्यास जी का नाम हटा दें, अपना लिख लें। मेघ शाकुंतलम किसने लिखा साहब? कालिदास जी ने लिखा, तो उनका भी नाम हटा के अपना लिख लें। हमें पैदा किसने किया? भगवान ने और हमारे माँ बाप ने, तो माँ बाप का भी नाम हटा दें, हम अपना लिख लें। कैसी फूड़ बातें, कैसी पागलों वाली बातें लोग हमें समझाए जाते हैं, और उनसे सुंदर हम हैं कि हम अपने तुच्छ लालच के लिए किसी भी महर्षि का नाम हटा करके अपना नाम लिखने को आतुर हो जाते हैं। यह एग्जाम्पल देना पड़ा मुझे, क्यों? क्योंकि वही रुद्राक्ष से आप कांपते हैं, रुद्राक्ष से आप डरते हैं। रुद्राक्ष भगवान शिव का एक विशेष वरदान है। जप में किस माला को हम लेते हैं? हम रुद्राक्ष की माला से ही जप करते हैं, करते हैं ना। सर्वश्रेष्ठ रुद्राक्ष की माला बताई जाती है। तो जिस माला से हम जप कर सकते हैं, ऐसा ही हम रुद्राक्ष भी धारण कर सकते हैं। ज़्यादा ना समझाऊंगा। अब तुम बहुत सारे हमारी सेना में तैयार होते जा रहे हैं, बहुत बहुत बहुत। हमने कल देखा, हमने 16 तारीख से बात की थी, उद्घोषणा की थी कि जो भी साधक दीक्षा मार्ग से जुड़ना चाहते हैं, हमारे indrakshi dham से जुड़ना चाहते हैं, हमें एक शिक्षक की भांति हमसे कुछ जीवन में हमारी उंगली पकड़ करके कुछ चलना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, हैं आध्यात्मिक पगडंडी के एक शानदार मुसाफिर बनना चाहते हैं, तो हज़ारों की संख्या में आप लोगों के फ़ोन आ गए। कल कल में ही देश के विभिन्न विभिन्न कोनों से, प्रांतीय न जाने कितने प्रांतों से, कितने ग्रामीण आंचल से, सुदूर से, देश से, विदेश के कोनों कोनों से, न जाने कहाँ कहाँ से, कल कल में ही हज़ारों की संख्या में गुरुदीक्षा के लिए बहुत लोगों ने बढ़ चढ़ करके अपना नाम लिखवाया है ना। तो यही तो प्रेम है आपका हमारा, इसलिए हम तुम्हें दुलार भी देते हैं, तुम्हें हम डांट भी देते हैं। अब हमारा फ़र्ज़ है, हम तुम्हें प्यार करेंगे तो तुम्हें हम डांटेंगे भी, फटकारेंगे भी, तुम्हें हम समझाएंगे भी, हैं। तो तुम्हें अब शिक्षक की भांति हमारे साथ रहना है। और हमें तो आवश्यकता मुट्ठी भर आप लोगों की ही है, हमें बहुत बड़ी यहाँ पे भीड़ की आवश्यकता नहीं है। बहुत भीड़ पिछले 27 सालों से हमने देखी है, बड़े-बड़े सेमिनार 27 वर्षों में हमने किए हैं, है ना। लेकिन अब हम अपना फ़र्ज़ समझते हैं कि आप लोगों के साथ मिल कर के अपने धर्म के प्रति, विश्व के प्रति हम एक अच्छी जागृति उत्पन्न करें और अच्छे अच्छे कार्य करें। आप लोग बस ऐसे ही मन से जुड़ना। हम बार बार इस बात को दोहरा रहे हैं, पिछले कई सालों से जो लोग दीक्षा के लिए आतुर हैं हम उन्हें पका रहे थे, हम उन्हें समझा रहे थे। तो इसीलिए वो लोग जुड़े दीक्षा से जो लोग गुरु के मर्म को समझते हैं, जो लोग हमारे हृदय में पीड़ा क्या है उसे समझते हैं, अपने धर्म के प्रति जिनके मन में पीड़ा है, जिज्ञासाएं हैं, समाज में एक सुंदरता लाने की जिज्ञासा है और एक समाज में सौम्यता का वातावरण उत्पन्न करना है, और अपने धर्म के प्रति हमें जो भी अपने धर्म से जुड़े लोग हैं उन्हें अच्छे से और जागरूक करना है। और बहुत सारी बातें, अब यही तुलसीदास जी का नाम हटा दो तो ये सब अंधविश्वास फैलाया जा रहा है ना किसी न किसी रूप में, और रुद्राक्ष मत पहनो, रुद्राक्ष धारण मत करो, तो ये सब चीज़ें क्या है, फिल्में बन रही हैं बताइए, हैं एक पागल ने उसने फिल्म बना दी, रुद्राक्ष का उपवास कर रहा है वो पागल। अरे उससे पूछे तेरा कोई लेना देना है? तेरा जब कोई लेना देना ही धर्म से नहीं है, इस धर्म से नहीं है, तो लोग तो हम पागल हैं ना कि ऐसे लोगों को हम सिर पे बिठा लेते हैं, हैं? तो कहने का भाव आप समझिए, आप समझिए कि किस प्रकार से फिल्म वालों ने भी हमारे धर्म को बदनाम करने का समय समय पर प्रयास किया है। कैसे आप देखते हैं एक दूसरे पे व्हाट्सअप जाते हैं, कैसे फिल्मों में ठाकुर बना दिए जाते हैं, ठाकुर को बदनाम करने का प्रयास किया गया कि साहब ठाकुर साहब ही बंदूक चलाएंगे, है ना। देखा आपने पंडित जी को कैसे उन्होंने चोटी खड़ी कर दी, अजीब सा उनका मेकअप कर दिया, मुंह में रिवाल्वर डाल दिया साहब के फेरे कराओ। तो क्या ये सब क्या क्या हुआ, ये किस प्रकार से छोड़ा हमें किसी ने भी नहीं है ना फिल्म वालों ने छोड़ा। मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूँ क्योंकि फिल्म वाले भी बहुत मेरा कार्यक्रम सुनते हैं, आने को डायरेक्टर से प्रोड्यूसर से हमारे अच्छे संबंध हैं <clears throat> तो वो हमसे नाराज़ ना हो, लेकिन हमारी छोड़ा हमें किसी ने नहीं है, हमें सबने खंड खंड करने का प्रयास किया। कब तक हम लुटते रहेंगे साहब, कब तक हम अपने धर्म में अपने अपने बच्चों से अपनी मजाक बनवाने लगे हैं आज हम। आपने देखा नहीं कि आज हमारे बच्चे थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, थोड़ा सा कर लेते हैं आगे विद्या का विकास, तो किस प्रकार से माँ से कहते हैं माँ तुम तो अंधविश्वासी हो गई हो। बताइए साहब, अपने धर्म पर चलना, अपने धर्म की बात करना, बच्चों के लिए व्रत रखना, बच्चों के लिए भूखा रहना, वो माँ अंधविश्वासी हो गई है। वो माँ जब तुझे किताबें भी लगानी नहीं, नहीं, नहीं आती थी, अरे नालायक, जब तुझे किताबें किताबें लगानी नहीं आती थी, तुझे किताबें सजानी नहीं आती थी, वो वो माँ तेरा बस्ता लगाया करती थी, तुझे स्कूल भेजा करती थी। आज वो माँ अनपढ़ हो गई है, है? जब तुझे नाक भी पोंछनी नहीं आती थी, है, और बातें तो बहुत दूर की बात है, खाना भी तुझे नहीं आता था, वो माँ तुझे सिखाती थी, तेरी अध्यापिका बनी थी, आज वो माँ अनपढ़ हो गई, आज वो पिता अनपढ़ हो गया। तो कैसी हमारी संतानें होती जा रही हैं, क्यों?
क्योंकि हमें चहूँ ओर से, हमें चहूँ ओर से लपेटा जा रहा है। इसलिए बहुत वैसा समय है, मरने से पहले हमें जीना है। इसलिए अब आप अलर्ट हो जाइए और बहुत अच्छे से आज अपने, हमने अपने, आज अपने बच्चों को नहीं समझाया तो आज हमारे बच्चे ही हमसे नहीं समझ पाएंगे, तो कल बच्चों के बच्चे क्या हाल होगा, सोचो आप क्या हाल होगा। रिश्ते तो ख़त्म हो ही गए हैं, उड़ते जा रहे हैं सब। तो इसलिए मेरा आपसे यही प्रार्थना है कि आप सबकी सुनिए, हमारी भी सुनिए, सबकी सुनिए, लेकिन कम से कम जब भी कोई कार्यक्रम आप सुन रहे हैं, कुछ आप पढ़ रहे हैं, कुछ आप कहीं से देख रहे हैं, तो कम से कम इस, इसका इस्तेमाल कीजिए, ताकि तुम्हें पता लग सके कि कहीं हमें कुछ गलत शिक्षा तो नहीं दी, दी जा रही। ये सब बातें बहुत अच्छे से आपको समझनी है, बहुत अच्छे से हमें सबको आगे बढ़ना है। और हम किसी का निरादर नहीं करते, लेकिन कम से कम हम जिस धर्म में उत्पन्न हुए हैं, पैदा हुए हैं, हम अपने धर्म का तो आदर करना हमें आ जाए। जब हमें अपने ही धर्म का आदर करना नहीं आएगा तो हम दूसरों का भी आदर नहीं कर सकते। अब ज़्यादा नहीं कहूँगा, शॉर्टली यही रुद्राक्ष की हम आपसे बात कर रहे थे। बहुत अच्छा होता है रुद्राक्ष, बहुत ही अच्छा होता है। जिन्हें नाना भांति के रोग होते हैं, अनिद्रा रहती है, भय रहता है, अज्ञात भय रहता है, ऊपरी प्रेशर रहते हैं, नहीं जाने किन किन चीज़ों से जो व्यक्ति डरते हैं, उनके लिए रुद्राक्ष बहुत अच्छा कार्य करता है। नौ मुखी के नौ रुद्राक्ष देवी स्वरूपा होते हैं, भगवती स्वरूपा होते हैं। चांदी में मढ़वाकर, सोने में मढ़वाकर या केवल लाल धागे में पहनना, नौ का आंकड़ा पूर्ण होता है, तो बहुत अच्छा शानदार कार्य करता है। धीरे धीरे 114 मुखी रुद्राक्ष और भी पावरफुल हो जाता है। कई प्रकार के रुद्राक्षों का संयोजन करके 114 मुखी रुद्राक्ष बनाया जाता है, बहुत अच्छा कार्य करता है। शिव परिवार हुआ, गौरी शंकर हुआ, गणेश रुद्राक्ष हुआ, क्या बात है साहब, बहुत अच्छा कार्य करते हैं। तो इसलिए आप रुद्राक्ष पहना करें, रुद्राक्ष पहन सकते हैं। और बहुत लोगों की डिमांड आ रही है कि शर्मा जी केवल केवल नौ मुखी के नौ दानों पर अच्छे से विस्तारित टिप्पणी करें, ज़रूर करूँगा। 114 मुखी के लिए बहुत लोग आतुर रहते हैं, इस पर भी टिप्पणी करूँगा। अब बहुत सारी बातें हैं आप लोगों को सिखानी है और आपको सीखनी ही पड़ेंगी। अब अब नहीं काम चलेगा। चलिए आइए, रुद्राक्ष की बात की है तो भगवान शिव से ही आज की ध्यान साधना में हम सब जुड़ते हैं।
ॐ आत्मा त्वं गिरिजामति सहचरा प्राणा शरीरं गृहं पूजा ते विषयोपभोग रचना निद्रा समाज स्थिते। सञ्चारपदयो प्रदक्षिणविधेः श्रोत्राणि सर्वागिरो यद्यात् कर्म करोमि तद्दखिलं शम्भोस्तवाराधनम्। चन्द्रोद्भासितशेखरे स्मर हरे गंगाधरे शंकरे सर्पे भूषितकण्ठकर्णविवरे नेतृत्ववे स्वानरे। दन्ते त्वकृतसुन्दरां वरदरे त्रैलोक्यसारे हरे मोक्षार्तिं कुरु चित्तवृत्त्यमचलं मन्येस्तु किं कर्म वे। वन्दे देव उमापतिं सुरगुरुं वन्दे जगत्कारणं वन्दे पन्नगभूषणं मृगधरं वन्दे पशूनां पतिं वन्दे सूर्यशशाङ्कवह्निनयनां वन्दे मुकुन्दप्रियं वन्दे भक्तजनश्रयं च वरदां वन्दे शिवं शङ्करम्। ॐ कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। भवं भवानी सहितं नमामि।
कवच बना लें, ध्यान करें, भगवान शंभू का आशीष हम सब के ऊपर बरस रहा है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। देखो साधकों, दीक्षा के लिए आप बहुत दूर दूर से जुड़ रहे हैं। बस चलते चलते यही कहूँगा, अब जीने की बारी है बहुत अच्छे से, और अच्छे से कुछ सीखने की और सिखाने की बारी है। बहुत मुश्किल से ये मानव का जीवन मिलता है। हम गधे भी बन सकते थे, चींटी भी बन सकते थे, कोयल भी बन सकते थे, कुछ भी बन सकते थे हम, लेकिन हमें मानव का तन मिला है, मानव का रूप मिला है।
तो ये जो शरीर है ना स्थूल, हालांकि इसमें तीन शरीर होते हैं, स्थूल होता है, सूक्ष्म होता है, कारण होता है। ये जो स्थूल शरीर है ये बहुत कीमती है। इसे केवल भोजन की आवश्यकता नहीं है, पोषण की आवश्यकता नहीं है, बहुत कुछ आवश्यकता है। तो वो आवश्यकता आध्यात्मिक मार्ग से ही पूर्ण हो सकती है। संसार से जाना सबको है, अमर कोई नहीं है, चिरंजीवियों की छोड़ करके हम सब तो चले ही जाएंगे ना। तो बारी बारी सभी बिछड़ जाएंगे, किसी के प्राण आज निकलेंगे, किसी के कल निकलेंगे, किसी के कब निकलेंगे, सब चले जाएंगे इस संसार से, जाना सबको है। तो जब हमें जाना ही है तो हम मोक्ष मार्ग को चुनते हुए जाएं, आध्यात्मिक मार्ग में चलते हुए जाएं और परम संतोष की प्राप्ति करते हुए जाएं, सीख करके जाएं अच्छे से और अपनों को और बहुत लोगों को अच्छे से सिखा करके जाएं। बस आज का यही निवेदन है। गुरु दीक्षा के लिए 22 तारीख तक हम सोच रहे हैं, ये सिलसिला चलता रहेगा। आप ऐसे ही जुड़ते रहिएगा और इन बिटवीन जो भी संदेश होगा हम आपको सब बताते रहेंगे। जय माँ indrakshi.
आपने कहा कि शरीर में कोई परेशानी हो, दैहिक दैविक भौतिक तापा, राम राज नहीं काहू व्यापा। इसके बाद मैंने उसका जप शुरू किया और धीरे धीरे मेरे को अच्छा लगने लगा और मैंने कहा कि अब पंडित जी से कैसे जुड़ूं, क्या जुड़ूं। तो मैंने कहा कैसे करूं, मैं बोली ईश्वर अगर सही है, माँ भगवती की मेरे पर कृपा है तो ज़रूर मेरा कोई ना कोई रास्ता निकलेगा। तो ये सारी चीज़ें मेरे को ईश्वर की कृपा से आपका साथ मिला और मेरे अंदर की श्रद्धा थी जो मैं आपसे जुड़ी सनातन धर्म के प्रति, और हमने जहाँ जन्म लिया है उस धरती के ऋण को हमको अदा करना है, इसलिए आपके चरणों में मैं।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध hasth rekha एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेन्द्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।